नमस्कार कैसे हैं आप लोग मैं अपनित नरेंद्रु पाधिया लाइव हिंदुस्तान के जोतिशे कारीकरम में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं सबसे पहले हम लोग 4 सितंबर 2023 की ग्रह स्थिती जानते हैं गुरु चंद्रमा राहू मेश राशी में शुक्रकरक राशी में वक्री गती से चल ला है सिंग राशी में सोर्य और बुद्ध जहां बुद्ध वक्री से वक्री गती से चल ला है मंगल, कन्या राशी में, केतू तुला राशी में वक्री होकर के शनी कुम्भ राशी के गोचर मिचल नहीं राश्यों पर क्या प्रभाव देंगे आई दे मेश राशी पॉजिटिव और नेगटिव दोनों तरह के रेजल्ट देने को रेजल्ट प्राप्त होंगे मेश राशी को शारीरिक इस्थिति मध्यम रहेगी प्रेम संतान की इस्थिति काफी अच्छी रहेगी ब्यापार भी सने सने चलता रहेगा हरी बस्तू का दान करें लाल बस्तू पास रखें शुक होगा मन डरा डरा सा रहेगा खर्च के अधिक्ता मन को परिशान करेगी सरदर्द नेत्रपीडा बहुत बेचैनी घबराहट रहेगी प्रेम संतान मध्यम स्वास्त मध्यम व्यापार मध्यम लाल बस्तू का जान करें मिठो राशी शारीरिक निर्वलता का अनुभाव करेंगे प्रेम संतान के तरफ से कुछ बहुत खुशहाल नहीं महसूस करेंगे मानसिक इस्थिती दवी-दवी सी रहेगी यात्रा में कर्ष संभव है आर्थिक इस्थिती अनिश्चित्ता में रहेगी कुल्मिला के मध्यम समय लाल बस्तू का जान करें करक राशी अपने स्वास्त पे और पिता के स्वास्त पे ध्यान दें द्यवसाई के स्थिती मध्यम रहेगी प्रेम संतान अच्छा रहेगा स्वास्त भी मध्यम रहेगा लाल बस्तू पास रखें कोई भी ऐसा कारी ना करें जिससे आपके मान सम्मान को ठेस पहुंचें यात्रा अभी रोक के रखें भागे साथ नहीं देगा इन दिना स्वास्त ठीक्ठा प्रेम संतान मध्यम व्यापार्पी मध्य काली बस्तु का दान करें कन्यराश वहन धीरे चलाएं दुर्गटना का योग हो रहा है प्रेम संतान मध्यम रहेगा व्यापार लगभग ठीक रहेगा लाल वस्तु का दान करें तुला राश पति पत्नी की परिशानी कोट के चहरी तक ना पहुंचे इस बात का ध्यान रखिए घर के घरेलू चीजे बाहर न जाए स्वास्त मध्यम प्रेम संतान मध्यम व्यापार्पी मध्यम शनी देव को प्रणाम करते रहें ब्रिश्यक राशी परिशानिया बढ़ी हुई लगेंगी लेकिन समेट लेंगे आप स्वास्त मध्यम रहेगा प्रेम संतान मध्यम रहेगा व्यापार लगभग ठीक रहेगा बुजर्गों का अश्रिवाद बना रहेगा लाल बस्तु पासर धनु राशी मांसिक बेचैनी, घवराहट, बच्छों के स्वास्थ को लेकर के मन परेशान प्रेम में तू तू मैं मैं, विद्यार्थियों के लिए समंजस के इस्थिति स्वास्त मध्यम प्रेम संतान मध्यम व्यापार भी मध्यम काली बस्तु का दान करें मकर राशी, घरल्यू सुख बाधित रहेगा, मा के स्वास्त को लेकर के मन परिशान रहेगा, खुद के स्वास्त को भी लेकर मन परिशान रहेगा, प्रेम संतान, व्यापार, सब कुछ मध्यम दिख रहा है, थोड़ा बच के पार करिए, काली जी को प्रणाम करते रहे, कुम किसी भी तरीके की आर्थिक रिस्क मत लीजेगा धन्हानी के संकेत हैं स्वास्त मध्यम प्रेम संतान मध्यम व्यापारभी मत्यम काली बस्तु का दाल करें नास्कार